दोस्तों, Yadnya Investment Academy में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम रूल ऑफ 72 के बारे में बात करेंगे। रूल ऑफ 72 का इस्तेमाल आप तब कर सकते हैं जब आपको अपने इन्वेस्टमेंट्स पर Compounding रिटर्न्स मिलते हैं। Compounding रिटर्न्स यानी जो रिटर्न्स या इंटरेस्ट आपको मिलता है वो आप अपने Invesment से निकालते नहीं मगर री इन्वेस्ट हो जाते हैं आपके ओरिजिनल Invesment अमाउंट के साथ, तो ऐसे रिटर्न्स को हम Compounding रिटर्न्स कहते हैं। तो यदि इस सिचुएशन में आपको अपनी Invesment पर मिलने वाले कंपाउंडेड रिटर्न्स के बारे में पता है, उसकी वैल्यू पता है, तो इस वैल्यू की मदद से और रूल ऑफ 72 का इस्तेमाल कर आप ये निकाल सकते हैं कि कितने दिनों में आपकी Invesment डबल हो जाएगी। तो ये थंब रूल ऑफ 72 ये है कि जब मैं 72 को अपने इन्वेस्टमेंट्स पर मिलने वाले कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट से डिवाइड करती हूँ तो मुझे पता पड़ता है कि कितने समय में मेरे इन्वेस्टमेंट्स डबल हो जाएंगे। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए मुझे अपने Invesment से 8% का कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट मिल रहा है, तो जब मैं 72 को 8 से डिवाइड करती हूँ तो मुझे 9 सालों की वैल्यू मिलती है। तो इसका अर्थ ये है कि मेरी Invesment 9 सालों में डबल हो जाएगी। ध्यान में रखने वाली बात यह है कि मैं 72 को परसेंटेज फिगर से डिवाइड कर रही हूँ, यानी मेरे इन्वेस्टमेंट्स पर मुझे 8% का कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट मिल रहा है, तो मैं 72 को 8 से डिवाइड करूंगी, ना कि 0.08 से। ये जो रूल ऑफ 72 है ये एक शॉर्टकट है जो हमें अप्रॉक्सीमेट वैल्यू देता है। जो फ़ॉर्मूला स्टैटिस्टिशियंस इस्तेमाल करते हैं एग्जैक्ट वैल्यू निकालने के लिए वो ऐसा है, A is equals to P into 1 plus compound interest rate या compound return rate raise to T, जहाँ पर A हमारे Invesment की फ्यूचर वैल्यू है, P हमारा प्रिंसिपल Invesment अमाउंट है, R हमारा कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट है या इंटरेस्ट रेट है, और जो T है वो बीता समय है ईयर्स में यानी सालों में। इस इक्वेशन में compound interest रेट या कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट को परसेंटेज फिगर में एक्सप्रेस नहीं किया जाता। यानी उदाहरण के तौर पर यदि मुझे अपने इन्वेस्टमेंट्स पर 8% का कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट मिल रहा है तो मैं उसे 0.08 ऐसा इस इक्वेशन में एक्सप्रेस करूंगी। इस फॉर्मूले के इस्तेमाल से आप Invesment के बाद कभी भी जान सकते हैं कि आपके Invesment की वैल्यू क्या है, मगर यहाँ पर हम ये जानने का प्रयास कर रहे हैं कि कितने सालों बाद मेरी Invesment वैल्यू डबल हो जाएगी। तो यहाँ पर यदि मैं इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करती हूँ तो मुझे नेचुरल लॉग का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और उस कंपैरिजन में रूल ऑफ 72 काफ़ी आसान लगता है। आइए एक उदाहरण देखते हैं जिससे हम समझ पाएंगे कि किस तरीके से रूल ऑफ 72 हमें ऑलमोस्ट एक्यूरेट रिजल्ट्स देता है बिना कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस के।
तो यदि मैं ये जानना चाहती हूँ कि कितने सालों में मेरी Invesment डबल हो जाएगी, अगर मुझे अपने इन्वेस्टमेंट्स 8% का कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट दे रहे हैं, तो इस फॉर्मूले के इस्तेमाल से मुझे नौ दशमलव शून्य शून्य छः सालों की वैल्यू मिलती है। अब ये एग्जैक्ट वैल्यू है और ये वैल्यू ऑलमोस्ट सेम है उस वैल्यू से जो हमने Rule of 72 के इस्तेमाल से कुछ देर पहले कैलकुलेट की। तो ये उदाहरण दर्शाता है कि किस तरीके से Rule of 72 हमें रिलायबल रिजल्ट्स देता है। तो इस तरह Rule of 72 हमें बिना लॉगरिथमिक फंक्शंस के इस्तेमाल के रिलायबल रिजल्ट्स देता है, क्योंकि 72 नंबर ये 2, 3, 4, 6, 8, 9 और 12 से आसानी से डिविजिबल है और इसीलिए ये कैलकुलेशंस को और भी आसान बनाता है। Rule of 72 हमें इन्फ्लेशन का प्रभाव जानने के लिए भी मदद करता है। उदाहरण के तौर पर अगर इन्फ्लेशन रेट 6% का चल रहा है तो मेरे पैसों की वैल्यू आधी हो जाएगी 12 सालों में, यानी बहत्तर डिवाइडेड बाई छः तो मुझे 12 की वैल्यू मिलती है, तो 12 सालों में मेरे पैसों की वैल्यू आधी हो जाएगी। अब Rule of 72 एक एडजस्टमेंट है, ये परफेक्टली काम करता है जब हमारे रिटर्न या इंटरेस्ट का रेंज 6 से लेकर 10% तक का हो, मगर जब हमारे रिटर्न्स या इंटरेस्ट रेट इस रेंज से बाहर चले जाते हैं तो हमें इस रूल को थोड़ा सा ट्वीक करना पड़ता है, थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ता है। हमें 72 में एक ऐड करना होता है या सब्ट्रैक्ट करना होता है जब हमारे जो रिटर्न्स है या इंटरेस्ट है वो 3% से ज़्यादा या कम हो जाए 8% को बेस पकड़ के। उदाहरण के तौर पर अगर मेरा इंटरेस्ट रेट 5% का है जो कि 8% से 3% कम है, तो मैं 72 से एक माइनस कर दूंगी और अब 71 को जब मैं 5 से डिवाइड करूंगी तो मुझे वो वैल्यू मिलेगी जितने सालों में मेरी Invesment डबल हो जाएगी। उसी तरह यदि मेरा कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट 11% का है जो 3% ऊपर है 8% से लेकर, तो यहाँ पर मैं 72 में एक ऐड करूँगी जिससे मुझे 73 की वैल्यू मिलेगी। अब 73 को मैं 11 से डिवाइड करूँगी जिससे मुझे सालों की वैल्यू मिलेगी जिनमें मेरी Invesment डबल हो जाएगी। उसी तरह यदि मेरा कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट 14% का है जो 6% से ऊपर है, यदि मैं 8% को बेस पकड़ती हूँ तो यहाँ पर मुझे 72 में 2 ऐड करना होगा और अब 74 को मैं 14 से डिवाइड करूँगी और मुझे वो वैल्यू मिलेगी जितने सालों में मेरी Invesment डबल हो जाएगी। आइए जल्दी से एक उदाहरण देखते हैं जिससे हम समझ पाएंगे कि Rule of 72 को ट्वीक कर हम एक्यूरेट रिजल्ट्स पा सकते हैं। मान लीजिए मुझे अपने इन्वेस्टमेंट्स पर 22% का कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट मिल रहा है, तो जब हम 8% से हर 3% ऊपर जाते हैं तो हमें 72 में 1 ऐड करते चलना है।
तो यहाँ पर मैं पहले 22 में से 8 माइनस कर लूँगी, 14 की वैल्यू मिलती है। 14 को 3 से डिवाइड कर लूँगी तो 4.67 की वैल्यू मिलती है। इसे राउंड ऑफ कर लूँगी। 5 की वैल्यू मिलने पर 72 में 5 ऐड करूँगी, 77 की वैल्यू मिलती है। तो अब 77 को मैं 22 से डिवाइड करूँगी तो मुझे साढ़े तीन सालों की वैल्यू मिलती है। तो साढ़े तीन सालों में मेरी Invesment यहाँ पर डबल हो जाएगी। अगर मैं ये सारी वैल्यूज़ उस लॉगरिथमिक इक्वेशन में डालती जो कुछ समय पहले हमने इस वीडियो में देखा, तो हमें 3.49 इयर्स की वैल्यू मिलती जो कि एग्जैक्ट वैल्यू है। और हमारी वैल्यू जो Rule of 72 को इस्तेमाल करके निकाली गई है जो कि साढ़े तीन सालों की है, वो ऑलमोस्ट नज़दीक है। तो इस तरीके से Rule of 72 को ट्वीक कर भी हम एग्जैक्ट रिजल्ट्स निकाल सकते हैं। तो दोस्तों Rule of 72 में आज इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा हो। इसे देखने का शुक्रिया। ऐसे ही कुछ और टॉपिक्स के बारे में जानने के लिए हमारा चैनल देखते रहें। यदि आपके कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं। और यदि आपको हमारा चैनल अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। हमारे वीडियोज़ को ज़रूर शेयर करें। जाने से पहले आपको बता दें कि Yadnya Investment Academy की पहली बुक जो कि है 108 questions and answers on mutual funds and SIP, आप Amazon, Flipkart इत्यादि पर खरीद सकते हैं। और इस बुक को खरीदने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हैप्पी इन्वेस्टिंग।